Hello students, welcome back our YouTube channel study circle 24। तो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे पीईटी का सिलेबस, ठीक है। पीईटी 2023 का सिलेबस देखेंगे तो आपका ये टोटल 150 क्वेश्चंस होंगे जिसमें कि 150 मार्क्स होंगे, ठीक है। और अगर आपको गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए तो अप्रॉक्स लगभग आप 70 प्लस रैंक लाने का कोशिश कीजिएगा, मतलब आपको 70 से ज़्यादा नंबर लाने की कोशिश करना है, है ना, ठीक है। तो जिससे कि आपको रैंक जब अच्छा होगा तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज के चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पर। इससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस करिएगा इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट के लिए। तो देखिए, सबसे पहले ये मेजरमेंट, ठीक है, ये आपका क्लास इलेवेंथ का ही ये टॉपिक है जिसमें कि units and dimensions, fundamental and derivatives units and dimensional analysis, ऐसा यूनिट्स आपको कंप्लीट करना है। अगर उसी प्रकार से सेकेंड यूनिट में देखें तो काइनेमेटिक्स है, ठीक है, लीनियर मोशन मिलेगा आपको, वन एंड टू डायमेंशंस मिलेंगे। तो ये सभी uniform velocity and uniform acceleration, general relation between among position and velocity uniform, तो ये आपके टॉपिक्स हैं, इसे आप अच्छे से देख लीजिए। इसे मैं टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप पे भी सेंड कर दूंगा, तो वहाँ से आप अच्छे से देख सकते हैं, ठीक है। ये आपका ये जो मिलेगा ये इलेवेंथ के हैं टॉपिक हैं, ठीक है। ये टॉपिक नाइन तक, ये आपका इलेवेंथ तक है। और अब इसके बाद देखिए वेव्स है ना, लाइट, मैग्नेटिज्म, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, ये आपका ट्वेल्थ के टॉपिक है जो आपने अभी ट्वेल्थ में पढ़ा होगा, ठीक है। कुछ स्टूडेंट्स जो ड्रॉप करके देना चाह रहे हैं, ड्रॉप करके दे रहे हैं इस बार, वो भी अच्छे से तैयारी करें, है ना, क्योंकि अभी कुछ दिनों के बीच अभी उनका गैप हो गया होगा तो अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। और अब बात कर लेते हैं इसका, ये आपका पूरा ट्वेल्थ के टॉपिक मिल जाएंगे, ठीक है, सेमीकंडक्टर्स तक। अब आगे देखिए केमिस्ट्री का मिलेगा, फिजिकल केमिस्ट्री मिल जाएगा आपको यहाँ पर। सबसे पहले फिजिकल केमिस्ट्री में ये जो आपको यूनिट्स यहाँ पर दिए गए हैं वो सारे के सारे फिजिकल केमिस्ट्री के मिल जाएंगे आपको। फिर इसके बाद ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक मिल जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए आपके पास इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का ये आपका सिलेबस, यहाँ से सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको पढ़ना है। और आपका स्ट्रेटजी क्या होना चाहिए, आपका क्या रणनीति होनी चाहिए, क्या प्लान होना चाहिए आपका। तो लगभग आप देखिए जो आपको लगभग 45 दिन का समय मिल रहा है, है ना, लगभग 40 से 45 दिन का हम मान सकते हैं, तो आपको 30 दिन में ही आपको सिलेबस आपको पूरे कंप्लीट करने हैं, एनी how, right. 30 दिन में आपको पूरे कंप्लीट करने के बाद अगले, और साथ में कोशिश कीजिए कि आप एमसीक्यू क्वेश्चन भी लगाइए, मतलब मल्टीपल चॉइस जो क्वेश्चंस हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, उसे भी आप लगाते चलिए, ठीक है, राइट। अब उसके बाद ये आपको पढ़ना कहाँ से है ये बता दूं आपको, तो आप अपने इलेवन ट्वेल्थ का बुक ले लीजिए। इसके बाद मार्केट में आपको पीईटी की बुक है ना, अरिहंत पब्लिकेशन की मिल जाएगी आपको, ठीक है, अरिहंत या फिर उपकार का ले सकते हैं आप, ओके।
तो आप उसे ले लीजिए और अच्छे से अपनी तैयारी करिए, ठीक है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री भी देख लीजिए यहाँ से, ठीक। अब इसके बाद देखिए मैथ्स का जो होगा आपका सिलेबस वो देखिए, पहले में फर्स्ट में अगर देखें अलजेब्रा है, फिर इसके बाद trigonometry and next coordinate geometry of two dimensions, next फिर मिलेगा आपको coordinate geometry of three dimensions, ये आपका इलेवंथ में मिल जाएगा पूरा, है ना, ठीक है। फिर इसके बाद डिफरेंशियल कैलकुलस, ये आपका ट्वेल्थ में मिलेगा, ठीक है। तो ये सब आपने पढ़ा है अभी, तो अभी आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, तो आप अच्छे से रिवाइज कर सकते हैं, ठीक है। देखिए एक चीज़ आपको यहाँ पास, ये चीज़ थोड़ा सा आपको लोगों के लिए नया होगा, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से क्या-क्या आप कर सकते हैं, देखिए मैं आपको बता दे रहा हूँ। Basic of computer and operation, functional components, main parts of computer, input device, output device and secondary storage device, system software और यूटिलिटी सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो यहाँ से आप ये कंप्यूटर का जो बेसिक चीज़ें हैं उसे आपको पढ़ना है, ठीक है। एक वीडियो मैं ज़रूर बना दूंगा आप लोगों के लिए जो कंप्यूटर का जो ये टॉपिक्स दिया हुआ है इससे रिलेटेड, ठीक है। तो आपको उसी से रिलेट करता हुआ सारी चीज़ें आपको कंप्लीट करना है। अब बात कर लीजिए, देखेंगे यहाँ पास कि फिजिक्स से नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने आते हैं, कितने नंबर के आते हैं, तो पचास क्वेश्चन रहेंगे, हर एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा। फिर उसी प्रकार से केमिस्ट्री से भी पचास नंबर के आने वाले हैं और फिर मैथ से भी पचास नंबर के आएंगे, तो टोटल हो गए वन फिफ्टी, ठीक है। और कोई आपका नेगेटिव मार्किंग नहीं होगा, है ना। जिन्होंने सी यू टी का एग्ज़ाम के लिए अप्लाई किया होगा तो उनका भी एग्ज़ाम अभी होने वाला है, तेईस तारीख से स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आप इस एग्ज़ाम के लिए भी आप अच्छे से फोकस करिए। अगर और इसके अलावा भी अगर कोई डाउट रहता है तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कर लीजिएगा इसी प्रकार के लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। तो आज के वीडियो में इतने ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good luck.